Hello friends, welcome back to pretty corner. Radhe Radhe दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जब हम घट स्थापना या कलश स्थापना करते हैं तो जो हम अपनी मन्नत पूर्ति के लिए इसके अंदर भेंट बांधते हैं या बीड़ा बांधते हैं तो उसमें हमें क्या क्या बांधना होता है और ये घट स्थापना कैसे की जाती है उसकी भी मैंने जो है डिटेल में वीडियो बना रखी है, आप जाके उसे भी ज़रूर चेक कीजिएगा। मैंने अच्छी तरह से सारे डाउट क्लियर करे हैं कलश वगैरह के भी, तो आप ज़रूर देखिएगा। लिंक मैं सारी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। तो सबसे पहले तो जब आप नारियल लेंगे ना भेंट बांधने के लिए, तो आप ध्यान रखिएगा जो आपका नारियल है वो जटाओं वाला होना चाहिए, मतलब कि ये जो इसके बाल होते हैं ना वो छिले हुए ना हो। और आपको नारियल पानी वाला ही लेना है, अच्छे से हिला के चेक कर लीजिएगा। सूखा नारियल हमें बिल्कुल नहीं रखना है अपने कलश के ऊपर। और साथ में हम ले लेंगे यहाँ पर सवा मीटर लाल कपड़ा। आप चाहें तो सवा मीटर लाल कपड़ा ले लें या फिर आप लाल रंग की चुन्नी भी ले सकते हैं। और अगर आप चुन्नी भी नहीं लेना चाहते तो कोई बात नहीं, आप खाली केवल मोली भी बांध सकते हैं। वैसे हो सके तो आप चुन्नी ले लीजिएगा, दस पाँच रुपए की आती है, तो वो ले लेंगे हम। और उसके बाद हमें ये देखिए, हमें पैसे चाहिए होंगे नोट, तो आप दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये किसी का भी नोट ले लीजिएगा और उसमें एक सिक्का लगा दीजिएगा। मतलब ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन, एक सौ एक, इस तरीके से बीड़ा या भेंट बांधी जाती है। तो उसके अंदर हम रखेंगे दो हमारी लौंग, और लौंग आपकी फूल वाली होनी चाहिए, टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। दो हमें हरी इलायची रखनी है और हमें एक सुपारी रखनी है। तो यहाँ पर ये हमने एक सुपारी इसमें डाल दी है हमारे बीड़े में, और एक सुपारी हम कलश के अंदर डालते हैं। और हो सके तो आप ना नया ही सामान खरीद के लाई लाया कीजिए नौरते में। और इस तरीके से अब हम इसे पैक कर देंगे अच्छे से, ताकि ये चीज़ें निकले नहीं। हमने इसमें पांच चीज़ें जो बांधी हम इसे अच्छे से सील कर देंगे इस तरीके से। तो अच्छे से इसके ऊपर आप कलावा लपेट दीजिएगा बहुत अच्छी तरीके से, इस तरीके से। और उसके बाद ये आपकी भेंट तैयार हो गई है। अब थोड़े से चावल के दाने और थोड़े से फूल रख के आप इसे इस कपड़े में नारियल के साथ इस तरीके से लपेट दीजिएगा, यहाँ इस तरीके से। और ये आपकी भेंट होती है। और कभी भी इस जो नारियल को हम भेंट में बांधते हैं ना, इसको खोल के खाया नहीं जाता है। आप इसी को यूं का यूं अच्छे से सील कर दीजिएगा कलावे से। उसके बाद आप जोन सा भी जो आपकी कुलदेवी हो आप वहाँ जाते हो, या आप नवरात्रों में जिस भी माता रानी के मंदिर जाते हो वहाँ पे जाके अपनी मन्नत मांगते हुए इसे चढ़ाइएगा। और ये देखिए जो मुख है ना नारियल का हमारा, वो आप पूजा करने वाले की तरफ होना चाहिए। बाकी आप डिटेल में वीडियो देख लीजिएगा, कलश स्थापना की, नारियल का मुख कैसे होता है, सारी वीडियोस के डिटेल में मैंने बना के डाली हुई है वीडियोस, तो वो देख लीजिएगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और आप इस नवरात्रि में ये भेंट बना के ज़रूर डाल के देखिएगा, आप देखेंगे आपकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होगी, माता रानी आपकी सारी मुरादें पूरी करेंगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो जय माता दी ज़रूर लिखिएगा। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है, मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा हमारे चैनल pretty corner को। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता की।